गुट मॉर्निंग गाइस वैलकम तो माइचाइनल मिस्टर भिलेज सीटी तो भाई अभी हम आये कुट्व मिनार तो आज की ब्लॉग सिर्फ कुट्व मिनार के उपर ही बनाएंगे चलिए सुरू करते हैं भाई फिलाल तो अभी हम अकेले नहीं मेरे साथ कुछ और भी दोस् तो सबसे पहले उसके पास जाते हैं किदर गया वह लोग वह किदर गया अभे तुम लोग फोटो घीचरा है जब तुम लोग है लो बोल दो यह लो यह मनीश और यह सरोज यह भाई है अबना तो उदर क्या गड़ा तो भी दर फोटो बाद में किस पा लेना एक और है उसका नाम में राहूल तो भाई वैसे तो मैंने अपने दोस्तों से मिलवा दिया आपको तो अभी सबसे पहले हम आपको कुछू मिनार का सीन दिखाते हैं पूरा ही कैसा है नहीं है तो चलिए जलते हैं हुआ साथ हुआ जागा यहां परफेक्ट इसके बगडल में आप ऊपर बाद करेंगें प्लेन भी जा रही है, हर 5-10 सेकेंड पर आ रही है, एक नेक, चलो यह तो बीच का सेंथा, अब मैं इसके अगल बगल कभी सेंथी खाता हूं, कैसा है नहीं है, यहां पर बहुत ही अच्छा जगह है यार, और वैसे आप लोगों को पता है, यह दिली तो दिलवालों का है, त दिली में तो मन नहीं बहुत लगता है, भाई यह अभी मैंने थोड़ी दर पहले बीच का सेंथ दिखाया था अभी यह बाहर का सेंथ, आई में बाहर भी नहीं कह सकते हैं, अंदर ही है, बट यहां पर यार, बहुत ही अच्छा जगह है, अभी मैं थोड़ी दर पहले उद तो भाई सभी अपने फोन में फोडो घीज रहे सुटिंग कर रहा है, तो हम सोचे थोड़ा हम भी दिखाई दे आप लोगों को, इधर बगल में पार्क भी है, पार्क भी हम दिखाएंगे पूरा प्रोपरी, पहले अंदर का दिखा देते हैं, इसके चारो तरफ ऐसे ही बना हुआ है, आइ में खंबे की तरफ ये दिख रहा होगा, आइ में ये गोला सा है, पूरा गोल ही, पूरा सब जेगा ऐसे ही दिखेगा आपको पूरा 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 पूर पूरा राउंड पे आप जाओगे निसके अंदर में पार्क पे बहुत ही इच्छा सा और यहां पर एक और खासेत है यहां पर ना हर पांच-दस मिनिट पे प्लेन आता है वही चलो आपको आप आपको सनाई देता ही होगा वैसे मैं आपको दिखा देता हूं उपर करके यह देखो इंडियन एरलाइस यार है चलो इसके बाहर भी जागी तो कर दिखाते हैं आपको इसके बाहर क्या है नहीं है ओ भाई यह है इसके अंदर का से कुंच छीचा कर देखा दीशते हैं नहीं कर देखते हैं आपको इस पहला है ओ रूशा की कि फूर्द भाई के श्लिर्व प्ल्स प्रास का लाई बाहर लाई्डवान कुछ इसका डाफिनेक्शन बेगरा लिखा हुआ है बाइब पताने क्या है नहीं है मुझे तो इसका समद्ट फैन नहीं चलो कोई नहीं तो चलो आपको बीज का शिंद इखाते हैं यह देक उसके सामने विया से राउंड सा बना हुआ है इसके चारो पगल का पहले सीन दिखा देता हुआ उसके बाद बीच में दिखा दूँ इसमें भी वह ही है यह बहुत ही अच्छा जगह में इसकी कुछ कह नहीं सकते है इतना अच्छा जगह है सब जगह ऐसी बना हुआ है इसे तो और भी ज़्यादा अट्रेक्टिव होता है इसे देखो इदे से स्टार्टिंग है तो यह लो यह सामने का भी हुए बोले था आपको बीच को हम जाके दिखाते हैं तो हम बीच में आ गया बीच में ऐसा ही है यहां पर एक कप्रिस्तान सब बना हुआ है और उधर भी बना हुआ हुआ है उसके बीच में इस सीन है तो वैसे मैंने आप लोगों के दिखाई दिया अंदर का भी शिन दिखा दिया को तुमिनार का भी दिखा दिया और साथ ही पुरे बाहर का भी शिन दिखा दिया तो भाई बहुत ही अच्छा जगह है आप लोग भी आओ घूमो यार बहुत ही अच्छा जगह है हाँ एक औ एक और ब्लोग डालने वाले हो लाल किलाप होगा, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में.